ये है vivo Y75 4G। इसके पहले 5G वाला भी लॉन्च होता जिसका हमने Camera Test किया था, उस पर भी आपने काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। आज फिर से हम इसका Camera Test लेकर आए हैं। ये बीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की प्राइस पे लॉन्च हुआ है। और अगर आप कैमरा पर्पज़ से किसी फ़ोन को बाय करना चाहते हो तो Video लास्ट तक जरूर देखना। बैक कैमरे की बात करें तो 50 मेगापिक्सल का मेन लेंस, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का आपको मैक्रो लेंस देखने को मिलेगा। और सेल्फी आपको यहाँ पर 44 मेगापिक्सल मिलेगी, आई ऑटो फोकस। कैमरा फीचर्स की बात करें तो मेन लेंस 50 मेगापिक्सल आप सेट कर सकते हो। Video में आपको टेन एटी पी तक का रेजोल्यूशन मिलेगा। स्टेबलाइजेशन का ऊपर ऑप्शन मिलेगा, लेकिन वो ज़्यादा इतना किसी काम का मुझे नहीं लगा है पर्सनली। बाकी डुअल व्यू Video भी है इसके अंदर और कई सारे फीचर है जो हम लोग आगे ट्राई करेंगे। पोर्ट्रेट्स में भी अलग-अलग फिल्टर है। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं सैंपल्स के थ्रू। सो, सबसे पहले यहाँ पर अल्ट्रा वाइड का आप शॉट देखोगे तो इसमें उतनी ज़्यादा डिटेल नहीं मिलती अल्ट्रा वाइड में, जैसा आपको पता है। ये मेन लेंस का फोटो, इसमें आप क्लियरिटी, डिटेल, कलर्स देखोगे काफ़ी सही लग रहा है। यहाँ पर डायनेमिक रेंज वगैरह आप देखोगे बहुत अच्छा लग रहा है, स्काई वगैरह इसने अच्छे से मेंटेन किया है। जूम की बात करें टू एक्स पे तो जूम वगैरह के बाद भी कुछ इस तरह से क्वालिटी आती है, अच्छी लग रही है, ज़्यादा पिक्सल फट नहीं रहा है, एक, एक सॉफ्ट सा फोटो आ रहा है, अच्छा लग रहा है देखने में। तो अल्ट्रा वाइड पे कुछ इस तरह से आप और सेटअप देख सकते हो। एच डी आर रेंज वगैरह अच्छी है और कलर भी इसने अच्छे रिप्रोड्यूस किए। ये डायरेक्ट सनलाइट पड़ रहा है लेंस पे, उसके बावजूद उसने इतना बढ़िया रिजल्ट निकाल कर दिया, शेडो वगैरह अच्छे से मेंटेन किया, ये मुझे पर्सनल अच्छा लगा है। एच डी आर ऑन करने के बाद कुछ इस तरह से फोटोज आती है, तो जो पर्सनली मुझे सही लग रही, थोड़ा सा आर्टिफिशियल टाइप भी लगा था मुझे स्काई, बट हो सकता है वो स्काई ही कुछ इस तरह से था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल वगैरह तो काफ़ी सही निकल कर आ रही, कोई प्रॉब्लम नहीं है डिटेल वगैरह में। कलर्स वगैरह आप देखोगे ठीक ठाक एवरेज है, मतलब बहुत ज़्यादा नेचुरल नहीं है, बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल भी नहीं है, अच्छे कलर मेंटेन किए। और कुछ ऑटो फोकस की बात करें तो कुछ इस तरह से ये फोटो निकाल कर दे देता है। डिटेल क्लैरिटी काफ़ी सही लग रही है यहाँ पर, और बैकग्राउंड में जो डेप्थ है वो भी इसने काफ़ी अच्छे से क्रिएट किया है। तो मेन लेंस इसका काफ़ी सही है 50 मेगापिक्सल का, और कुछ इस तरह से ये कलर्स के फोटोज़ आपको निकाल कर दे देता है। थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे प्रॉब्लम आती है जब छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं। ये अल्ट्रा वाइड का शॉट है, हम लोग अल्ट्रा वाइड से जूम की तरफ चलते हैं। ये one X, two X, five X, ten X सारे हमने आपको जूम के दिए हैं, तो जूम के बाद इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं आएगी। मेन लेंस की बात करें तो कुछ इस तरह से आप फोटोज़ ले सकते हो, काफ़ी सही है। फोटोग्राफी करने वालों के लिए नॉर्मल कैमरा बोल सकते हो आप, बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी नहीं है, बट ओवरऑल ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। स्किन टोन पर कुछ इस तरह से काम करता है। ये अल्ट्रा वाइड पे आप देखोगे तो क्वालिटी लॉस होती है। अभी आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये अल्ट्रा वाइड का है और ये मेन लेंस का, तो आप देखेंगे कहीं ना कहीं क्वालिटी का फ़र्क आ रहा है अल्ट्रा वाइड और मेन लेंस पे। तो अल्ट्रा वाइड पे उतना खास फोटो आता नहीं है, जगह का फोटो लेना है तो ठीक है। Five mega pixel sorry five X zoom तक आप देखोगे कुछ इस तरह से क्वालिटी आती है, टेन एक्स पे आती है। ये Portrait का शॉट है तो Portrait में भी काफ़ी सही यहाँ पर आपको डिटेल, एज डिटेक्शन का कोई भी इशू यहाँ पर नहीं लगा मुझे। यहाँ पर देखेंगे ना चश्मे के पीछे भी इसने थोड़ा सा ब्लर किया, लेकिन अच्छा एज डिटेक्शन है इसका। सॉफ्टवेयर के बाद हो सकता है अपडेट के बाद ये प्रॉब्लम खत्म हो जाए। तो आपको फिल्टर्स भी अलग-अलग मिलते हैं, तो आप देख सकते हो। जैसे बैकग्राउंड में यहाँ पर आप देखोगे तो एक फ्लावर क्रिएट हुआ है, कहीं कहीं पर स्टार क्रिएट होगा, कहीं पर हार्ट क्रिएट होगा, बटरफ्लाई क्रिएट होगी। इस तरह से आपको यहाँ पर सारी चीज़ें फिल्टर्स वाइज देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी सही लगता है। आपको अलग अलग Portrait फिल्टर्स इसमें मिल जाएंगे कलर्स चेंज करने के। यहाँ पर आप देखोगे ब्लू फिल्टर वाला लिया है, ये डार्क था कॉन्ट्रास्टी। पास से आप जब लेंगे Portrait तो काफ़ी सही यहाँ पर आप देख सकते हो कितने अच्छे हैं। सेल्फी की बात करें 44 मेगापिक्सल के हिसाब से मुझे रिजल्ट नहीं मिले हैं। 32 मेगापिक्सल टाइप से एक फ़ोटो लग रहा है यहाँ पर, लेकिन ठीक है 44 मेगापिक्सल आई ऑटो फोकस है। एच डी आर रेंज इसका कुछ इस तरह से काम करता है और कलर भी आप देखेंगे ना उतना खास ये रिप्रोड्यूस नहीं कर रहा है, नॉर्मल सेल्फी कैमरा ही लग रहा है। और अलग अलग फिल्टर्स पे भी हमने ट्राई किया, जैसे आप ये देख सकते हो डार्क, लाइट, ब्लू, पिंकिश टाइप सारे हमने यहाँ पर देखने की कोशिश की है। Portrait में भी फिल्टर्स लगाए तो कुछ इस तरह से Portrait आते हैं। अच्छा, Portrait में तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को नहीं मिली। शेडो वगैरह भी अच्छे से मेंटेन कर लेता है यहाँ पर। और ये सेल्फी में पोर्ट्रेट्स हमने लिए हैं तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पर ऐसी देखने को नहीं मिली। बट 44 मेगापिक्सल के हिसाब से मुझे रिजल्ट्स नहीं मिले हैं। बाकी ऑटो फोकस की बात करें, कलर्स की बात करें तो अच्छा रिप्रोड्यूस करता ही है। और यहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट में आप देख सकते हो कुछ इस तरह से, थोड़ा सा कम लाइट हो तो यहाँ पर ये ये देख सकते हो आप एच डी आर रेंज कितनी अच्छे से काम की है। ये वन एक्स का है, फाइव एक्स, अल्ट्रा वाइड, सारे हमने सैम्पल्स लिए हैं। Video की बात करें तो टेन एटी पी तक आप Video रिकॉर्ड कर सकते हो, तो कुछ इस तरह से आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे वीडियोस में। थोड़ा सा कहीं कहीं पर लैग भी कर रहा था कैमरा, आप देख सकते हो फ्रेम ड्रॉप्स यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे होंगे और कहीं कहीं पर जिटरिंग भी देखने को मिल रही थी। ऐसा लग रहा था स्लो मोशन में ये Video रिकॉर्ड किया, लेकिन ये नॉर्मल मोड में ही रिकॉर्ड किया था। ऑटो फोकस वगैरह भी मैंने आपको चेक करा दिया कुछ इस तरह से, और भी ऑटो फोकस आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। डे लाइट में जितने भी हमने सैम्पल्स लिए काफ़ी सही है। आगे Night Mode के भी सैंपल आपको बता दूंगा कि Night Mode में किस तरह से ये काम करता है। तो ऑटो फोकस में टैप करना पड़ता है, इतना फास्ट इसका ऑटो फोकस नहीं लगा है, टैप करना पड़ता है तब जाके ये फोकस करता है, वरना ब्लर कर देता है। और इतना फास्ट नहीं लगा है, टैप करेंगे अच्छा आएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। Video स्टेबिलिटी की बात करें तो कुछ इस तरह की स्टेबिलिटी आप देख सकते हो, कहीं ना कहीं फ्रेम ड्रॉप, जिटरिंग वगैरह है और क्लैरिटी भी उतनी खासी नहीं है। और ये मैं नॉर्मल चल रहा था तब, और अब फास्ट चल रहा हूँ तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा कैमरा शेक कर रहा है, जबकि ऊपर आपको स्टेबिलिटी का ऑप्शन मिलेगा लेकिन वो बिल्कुल भी काम कर। सेल्फी कैमरे की बात करें, सेल्फी में कुछ इस तरह से स्टेबिलिटी आप देख सकते हो, H D R range, direct sunlight जब लेंस पे पड़ती है तो कुछ इस तरह से रिजल्ट आता है। बैक कैमरे के मुकाबले मुझे सेल्फी कैमरे में स्टेबिलिटी और जो रिजल्ट है वो काफ़ी सही लगे। और सेल्फी कैमरे में भी आप स्टेबिलिटी वगैरह देखोगे ना ऑन करके तो कुछ इस तरह से रिजल्ट देखने को मिलेंगे। क्लैरिटी उतनी खास नहीं लगी और फ्रेम भी काफ़ी कट चुकी है, जैसे आपने पहले वाला Video देखा होगा स्टेबिलिटी वाला और नॉर्मल में तो फ्रेम्स काफ़ी कटी, इसलिए शायद ये इस तरह से स्टेबिलिटी आपको प्रोवाइड कर रहा है। डुअल व्यू Video भी यहाँ पर भी आप देखोगे कितना लैग कर रहा था ये camera dual view video on करने के बाद, तो ये पता नहीं क्यों ऐसा लैग का प्रॉब्लम आ रहा है कैमरे में, मैंने आपको दिखा भी दिया है। बैक कैमरे में भी आ रहा था, फ्रंट में भी आ रहा था, हो सकता है सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद ये प्रॉब्लम खत्म हो जाए, बट उस समय तो आ रहा था। और देखिए आप यहाँ पर भी तो डुअल व्यू Video भी इसमें है, दोनों कैमरे आप एक साथ यूज़ कर सकते हो, फ्रंट एंड बैक। हो सकता है आपके फ़ोन में प्रॉब्लम नहीं आए। अब बात करते हैं नाइट के सैम्पल्स की, तो नाइट के सैम्पल्स में आप देखोगे कुछ इस तरह से क्वालिटी आती है। बाकी सारी चीज़ें जो होती है ना, जैसे बाइक कार मूव करेगी, ये गाड़ी मूव करेगी तो ये ब्लर कर देता है या कुछ भी होगा। तो यहाँ पर आप देखो कितना अच्छा फोटो ये वाला लगा है एक लाइट रिफ्लेक्शन का।
और ओवर ये Night Mode में लिया हो तो क्लियरिटी वगैरह अच्छी आ रही है, डिटेल्स वगैरह यहाँ पर नॉइस रिडक्शन का भी काम इसने अच्छा किया है। बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी फोटोज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा लो क्वालिटी फोटोज़ भी नहीं है। एवरेज आप कैमरा इसका बोल सकते हो, बहुत ज़्यादा हाई पर आप इसका एक्सपेक्टेशन मत करना कैमरा पर्पज़ से। सो ये था इसका Camera Test. अगर मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो मुझे इसका कैमरा एवरेज लगा है। आप हो सकता है वी ट्वेंटी थ्री पर जा सकते हो, वी ट्वेंटी थ्री ई का भी कैमरा बेटर रहे, या फिर vivo टी वन प्रो की तरफ जा सकते हो, उसका भी कैमरा काफ़ी सही है और प्रोसेसर भी उसमें अच्छा मिल रहा है। इसमें ना तो आपको प्रोसेसर उतना अच्छा मिल रहा है ना कैमरा उतना अच्छा मिल रहा है। सो मेरे हिसाब से कैमरा पर्पज़ से जाने का कोई सेंस नहीं बनता। इक्कीस हज़ार रुपये में नॉर्मल प्रोसेसर मिल रहा है तो मुझे ये पर्सनली पसंद नहीं आया है। हाँ, Camera Test आप देख सकते हो, दूसरे मॉडल्स के भी हमने किए हैं कैमरा, vivo के, ओप्पो के, सबके। और आपको इससे कोई कंपैरिजन चाहिए कैमरा में तो आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हो, मैं उस पर Camera Test ला कर दे दूँगा। So thank you so much for watching, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट Video में।